Hey guys, welcome to GK. तो गाइस इस वीडियो में हम नेहरू युवा केंद्र संगठन में जो एग्जाम होने वाले उसके रिगार्डिंग क्वांटिटिव Quantitative Aptitude के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, यानी कि Maths के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा सिंप्लीफिकेशन। तो जे जो लेवल रहेगा इस वीडियो में वो रहेगा MTS लेवल, यानी कि मल्टीटास्किंग स्टाफ में जैसे क्वेश्चन आएंगे वैसे क्वेश्चन हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो जो सैंपल क्वेश्चन पेपर में तीन क्वेश्चन थे तो वो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कैसे आपको सोल्व करने हैं। तो गाइज बिल्कुल वैसे ही आपको एग्जाम में आने वाले हैं। तो अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी है, आपकी कैलकुलेशन अच्छी है, तो Maths में आप बहुत ही अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। तो कैसे आपको सोल्व करने हैं वो देखते हैं। लेकिन उससे पहले आपको बता दूं कि रीजनिंग एंड GK पे हमने क्वेश्चंस पहले डिस्कस किए हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी तो वो वीडियो भी देख सकते हैं। एंड गाइज अगर आप GK की तैयारी करना चाहते हैं तो Lucent GK पर मैंने दो वीडियोस बनाई हैं, ठीक है, उसमें वन थाउजेंड एक हज़ार क्वेश्चंस कवर किए हैं। तो वो अगर आप दो वीडियो देख लेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। उन वीडियो का लिंक आपको description box and comment box के सबसे ऊपर मिल जाएगा। तो वो वीडियो देखेंगे तो एक हज़ार क्वेश्चंस आपके जो होंगे वो आपके हाथ में होंगे। वीडियो को रिपीट करके देखें, काफ़ी बेनिफिट आपको मिलेगा। तो गाइज चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहला आपका क्वेश्चन है सिंप्लीफिकेशन का। ये क्वेश्चन है, आपको पांच ऑप्शन दिए जाएंगे, ठीक है, पांच ऑप्शन दिए जाएंगे, जो आपका सही होगा, होगा उसे आपको टिक करना पड़ेगा। तो बिल्कुल आसान क्वेश्चन है जी, कैसे इसको सोल्व करना है वो देख लेते हैं। सबसे पहले आपको देखना है डिवाइड, इसको थर्टीन देखते हैं, थर्टीन किससे डिवाइड हो रहा है, तो नीचे थर्टीन सिक्सटी फाइव पैंसठ से डिवाइड होता है, ठीक है, फाइव से डिवाइड हो जाएगा। उसके बाद फाइव जे फाइव से कट गया, ठीक है, उसके बाद ट्वेंटी फोर फिफ्टी सिक्स से कटता है या नहीं। तो देखिए अगर आपकी कैलकुलेशन थोड़ी सी वीक है तो आप बिल्कुल छोटे छोटे स्टेप करके भी सोल्व कर सकते हैं। मैं आपको बताऊंगा कैसे। ट्वेंटी फोर को जैसे बारह दूना ट्वेंटी फोर, ठीक है, उसके बाद ऐसे ही ट्वेंटी एट से को दो से गुना करें तो फिफ्टी सिक्स आएगा। उसके बाद फिर इसे कट कर लेते हैं सिक्स, तो जहाँ पे क्या आएगा, जहाँ पे आएगा फोर्टीन, उसके बाद थ्री एंड जहाँ पे आएगा सेवन। तो लास्ट में आपके पास क्या बचा, थ्री एंड सेवन गुना सेवन यानी कि फोर्टी नाइन। तो आपका जो सही आंसर है वो क्या है, तीन बटा फोर्टी नाइन। तो आपका जो सही आंसर है option A is the right answer. तो गाइज इस तरह से आपको ये क्वेश्चन सोल्व करने हैं। बहुत आसान क्वेश्चन आएंगे MTS में, टफ क्वेश्चंस नहीं आएंगे। कुछ क्वेश्चंस होंगे जो थोड़े से लेंथी होंगे एंड थोड़े टफ होंगे, लेकिन आपको अच्छा प्रदर्शन करना है, इसलिए अच्छी सी प्रैक्टिस करें। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन आपका twenty seven plus four nine eight bracket, उसके बाद तकसीम ट्वेंटी फाइव। तो ये क्वेश्चन आपको सोल्व करना है, लेकिन उससे पहले आपको बता दूं, आपको डायरेक्ट ऐसे शुरू नहीं हो जाना कि 25 को 498 से इसको डिवाइड कर दें तो आपका आंसर आ जाएगा। जी नहीं, आपको सिर्फ रूल को फॉलो करना है। बोर्ड मास के बारे में आपने सुना होगा, तो आपने बोर्ड मास को फॉलो करना है। सबसे पहले ब्रैकेट, उसके बाद डिवीज़न, मल्टीप्लाई, उसके बाद एडिशन, यानी कि आपको जमा करना है, उसके लास्ट में आपको माइनस कर रहे हैं। तो ये तरीका है। तो सबसे पहले आपको जहाँ की जहाँ पे क्या करना है, आपको ये ब्रैकेट को सोल्व करना है, ठीक है। कैसे करना है आपको बता रहा हूँ। 27 एंड 498 को आप प्लस करें, 27 तो 27 एंड 498 को प्लस करेंगे तो आपका आंसर आएगा 525, ठीक है। इसको आप आसानी से कर सकते हैं, इसमें प्लस करें, आप अपने हाथों की उंगलियों से भी इसको कर सकते हैं, बहुत ही आसान है जी। तो तकसीम 25, तो इस 25 को 525 से आप इसको डिवाइड कर दें, इसका क्या आंसर आएगा 25। देखिए अगर आपको कैलकुलेशन अच्छी तरह से आती है तो ठीक है, नहीं आती तो आप इसको स्टेप बाय स्टेप भी कर सकते हैं। जैसे पाँच से डिवाइस डिवाइड करें पहले, ठीक है, पाँच के पाँच आया जहाँ पे फाइव, ठीक है, फाइव वन आएगा जहाँ पे, उसके बाद जहाँ पे जीरो आएगी एंड वहाँ पे फाइव आएगा, यानी कि वन जीरो फाइव फाइव। अब इसको और सिंपल कर लें, फाइव से कटेगा, जहाँ पे दो आएगा, जहाँ पे एक आएगा, तो आपका जो आंसर है वो है ट्वेंटी वन। इस तरह आपको क्वेश्चंस करने हैं सोल्व। तो ट्वेंटी वन ऑप्शन कौन सा है, third option is the right answer. तो गाइस इस तरह से देखिए Maths के क्वेश्चन जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना ही आपको फायदा मिलेगा, ठीक है। तो लास्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। लास्ट क्वेश्चन क्या है, जहाँ पे इंग्लिश में लिखा हुआ है, अगर कुछ कैंडिडेट्स को प्रॉब्लम होती है हिंदी में करने की, अगर आप हिंदी में करना चाहते हैं तो गाइस आपको जहाँ पे साइड में ऑप्शन दिया गया होगा, ठीक है, लैंग्वेज की, तो view in Hindi, view in English, तो अगर आप व्यू इन हिंदी करेंगे तो आपको व्यू इन हिंदी दिख जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन है आपका, Nisha bought two orange, Nisha ने दो ऑरेंज खरीदे हैं बीस रुपीज़ में, दो बीस में खरीदे हैं तो एक कितने का हुआ, एक होगा दस रुपये का, ठीक है। उसके बाद and three mangoes, three bananas twenty one के, यानी कि एक कितने का होगा, एक बनाना होगा सेवन का। पहले से सोल्व कर लें। If Raman bought five orange, अगर रमन ने पांच ऑरेंज खरीदे एंड टू बनानास खरीदे सेम रेट से, how much did he pay, same rate पे अगर वो खरीदेगा तो वो उसे कितना पे करना पड़ेगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन। तो एक का आपको रेट मिल गया तो इतने भी निकाल लेंगे आप। रमन ने फाइव ऑरेंज खरीदे तो एक ऑरेंज का रेट क्या है, दस रुपये, तो पाँच का कितना होगा, वो होगा पचास रुपीज़। उसके बाद दो बनाना, दो इन्होंने बनाना खरीदे, एक बनाना का रेट कितना है सेवन एंड दो का कितना होगा फोर्टीन। तो गाइस जहाँ पे आपका आंसर आ गया, जहाँ इन दोनों को प्लस कर लें, फोर का फोर एंड सिक्स जाके, तो आपका जो सही आंसर है वो है सिक्सटी फोर, यानी कि option third is the right answer. तो गाइज इस हिसाब से आपको क्वेश्चंस आएंगे एग्जाम में, इस हिसाब से आपको सोल्व करने हैं। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। इसके अलावा अगर जिस टॉपिक पे आप चाहते हैं वो कमेंट करके बताएं ताकि नेक्स्ट वीडियो उस टॉपिक पे बना दूं। ओके गाइस, आपने मुझे समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.